महाराष्ट्र में Maratha आरक्षण पर हंगामा थम नहीं रहा है। Maratha क्रांति मोर्चा के नेता मनोज जरांगे पाटिल के दूसरे अनशन के सातवें दिन राज्य में सरकार का विरोध देखने को मिल रहा है। राज्य में तीन और लोगों ने आरक्षण की मांग के चलते अपनी जान देने की कोशिश भी की है।
महाराष्ट्र में भड़की Maratha Andolan की चिंगारी अब पूरे राज्य में फैल गई है। एक तरफ इस आंदोलन से सत्ता पर काबिज शिंदे बीजेपी सरकार मुसीबत में है, तो वहीं दूसरी तरफ आंदोलन के कारण महाराष्ट्र की सियासत में घमासान मच गया है। आरक्षण की मांग को लेकर महाराष्ट्र में जगह जगह विरोध प्रदर्शन जारी है। सोमवार को बीड में आंदोलन ने हिंसक रूप ले लिया, तो वहीं बीजेपी नेता और एनसीपी नेता के घर पर हमला कर दिया। वहीं इस आरक्षण के समर्थन में सीएम शिंदे गुट के सांसद भी आ गए हैं और अब तक दो सांसदों ने पार्टी से इस्तीफा दे दिया है। हिंगोली से सांसद हेमंत पाटिल और नासिक से सांसद हेमंत गोडसे ने अपना इस्तीफा दिया है। Maratha समुदाय के प्रति समर्थन दिखाने के लिए दोनों सांसदों ने ये कदम उठाया है। Maratha Andolan में हिंसा के बाद महाराष्ट्र पुलिस ने एनसीपी नेताओं की सुरक्षा बढ़ा दी है। मुंबई में मंत्रालय के सामने स्थित नए एनसीपी कार्यालय और अजीत पवार गुट की सुरक्षा भी बढ़ाई गई है। इसके अलावा सीएम के बंगले के आसपास के रास्तों पर भी पुलिस की तैनाती की गई है। एक तरफ Maratha आंदोलनकारी सांसदों और विधायकों के घरों और गाड़ियों को निशाना बना रहे हैं, तो वहीं सांसदों का Maratha समाज के समर्थन में इस्तीफा देने का सिलसिला भी शुरू हो गया है। सीएम शिंदे ने भूख हड़ताल कर रहे मनोज जरांगे पाटिल से फोन पर बातचीत की और उनकी तबीयत के बारे में पूछा। शिंदे ने उनसे करीब 24 मिनट तक बातचीत की और उन्हें हिदायत देते हुए उनसे पानी पीते रहने के लिए कहा। इन सब के बीच मुंबई के भाईकला में Maratha समाज के लोगों ने आज अनशन पर बैठे मनोज जरांगे पाटिल के समर्थन और Maratha आरक्षण देने की मांग को लेकर मुंडन आंदोलन किया। मुंडन करा रहे लोगों ने कहा कि शिंदे सरकार सिर्फ बैठक कर रही है और आश्वासन दे रही है, लेकिन इससे काम नहीं चलेगा। db live ki report.